हेलो फ्रेंड्स, DENIL Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान के एकीकरण से संबंधित कुछ प्रश्न हम देखने वाले हैं जो प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए हैं, और इन प्रश्नों से कुछ एक्स्ट्रा QUESTIONS भी मैं आपको बताऊंगा जो आपके एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में भी आपको इसी तरह के प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। राजस्थान का एकीकरण टॉपिक ही ऐसा है कि यहाँ से तो प्रश्न बनते ही बनते हैं। एग्जाम में एक दो प्रश्न तो पूछ लिए ही जाते हैं, ज़्यादा ये हार्ड क्वेश्चन नहीं होते। एकीकरण मैंने टॉपिक भी आपको करवा रखा है, अगर आपने वो अच्छे से देखा है तो आसानी से इनका आप जवाब दो, दो, दे दोगे। तो चलिए दोस्तों, हम प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट QUESTIONS देखते हैं। जिसे पहले ही प्रश्न हमारे पास है कि अजमेर मेरवाड़ा प्रदेश का राजस्थान में विलय कब हुआ था? अजमेर मेरवाड़ा प्रदेश कब हुआ था? सातवें चरण में हुआ था। सातवां चरण एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन अजमेर मेरवाड़ा प्रदेश भी हुआ था। साथ ही हम बात करें आबू दिलवाड़ा, इनका भी हुआ था। एमपी का सुमेल टप्पा क्षेत्र, इसको भी राजस्थान में मिलाया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन आपको ध्यान रखना है कि अजमेर राजस्थान का छब्बीसवां जिला बन गया था। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, आपको ध्यान रखना है। ये प्रश्न सेकंड ग्रेड टीचर में दो हज़ार अठारह में पूछा गया है, तो इसका आंसर सही हो जाएगा एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुआ था। सातवें चरण की ये बात है, आपको ध्यान रखना है। देखो, इसी तरह के QUESTIONS, मोस्ट रिपीटेड QUESTIONS आपको सभी टेस्ट सीरीज में भी मिल जाएंगे जो DENIL Classes की ऐप पर मिलेंगे, जैसे संगणक test series, junior accountant test series, patwari test series, जितने भी एग्जाम है सबकी टेस्ट सीरीज आपको वहां पे मिल जाएगी। जैसे अगला प्रश्न है हमारे पास कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले राजस्थान के राज्य प्रमुख किस नाम से जाने जाते थे? इन्हें राज प्रमुख बोलते थे। देखो, इन सब की एबीसी कैटेगरी थी। कैटेगरी ए के अंदर हम बात करेंगे गवर्नर जनरल बैठता था, बी बी में राजस्थान आता था, और सी चीफ कमिश्नर द्वारा शासित प्रदेश जैसे अजमेर मेरवाड़ा प्रदेश आता था। तो राज प्रमुख इसका सही उत्तर हो जाएगा। सेकंड ग्रेड टीचर में ये पूछा गया है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है कि राजस्थान के एकीकरण में भरतपुर व धौलपुर रियासतों पर जनता की राय जानने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया था, उस कमेटी में कौन सम्मिलित नहीं था, आपसे पूछा गया है। तो दोस्तों हम बात करें डॉक्टर शंकर राव देव उस समिति में थे, आर के सिधावा भी थे, प्रभु दयाल भी थे। हम बात करें दोस्तों एम एस जैन नहीं थे। कुछ समितियों के प्रश्न भी यहाँ से पूछे जाते हैं, जैसे राजस्थान जयपुर को राजस्थान की राजधानी बनाया गया था, कौन सी समिति थी? जयपुर को राजस्थान की राजधानी बनाया गया था, पी सत्यनारायण राव समिति थी। पी सत्यनारायण राव समिति थी, जिसमें जयपुर राजधानी बनता है, हाईकोर्ट जोधपुर में जाता है, खनिज विभाग उदयपुर में जाता है, वन विभाग कोटा में जाता है, कृषि विभाग भरतपुर में जाता है, वन विभाग कोटा में जाता है। ये सारे प्रश्न एग्जाम के अकॉर्डिंग अच्छे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। शिक्षा विभाग बीकानेर में जाता है।
राजस्थान का एकीकरण कितने चरणों में पूरा हुआ? अभी स्टेनो परीक्षा 2021 में ही पूछा गया था, सात चरणों में पूरा हुआ था। अठारह पच्चीस अठारह तीस पंद्रह छब्बीस एक मामा अम्मा मंजन करती है, तीन बार अड़तालीस, दो बार उनचास, एक बार पचास, एक बार छप्पन। ये भी मैंने आपको सारा बताया हुआ है। शोगो माही जो हमारी ट्रिक थी, राजस्थान का एकीकरण मैंने करवा रखा मात्र दस मिनट पे, वहां से ही आपके सारा सब कुछ कवर हो जाएगा, उसको अच्छे से आप एक बार कवर कर लेना। तो इसका हम बात करेंगे, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा सात चरणों में। अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है कि राजस्थान के एकीकरण की प्रक्रिया के प्रथम चरण में मत्स्य संघ का निर्माण हुआ। मत्स्य संघ का नाम का श्रेय किसे दिया जाता है? के एम मुंशी को दिया जाता है, कन्हैयालाल माणिकचंद मुंशी को दिया जाता है, के एम मुंशी। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। देखो प्रथम चरण था मत्स्य संघ, उसमें ए बी सी डी रियासतें थी। ए मतलब अलवर, बी मतलब भरतपुर, सी मतलब करौली और डी मतलब धौलपुर, ये रियासत थी। राजधानी उसकी अलवर थी, लेकिन राजप्रमुख अलवर का नहीं था, क्योंकि अलवर के जो महाराजा तेज सिंह थे उन पे गांधी जी की हत्या के आरोप थे, इसलिए उनको राजप्रमुख नहीं बनाया गया था। राजप्रमुख की बात करें धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह जी राजप्रमुख थे, और उपराजप्रमुख की बात करें करौली के महाराजा गणेश पाल उपराजप्रमुख थे। कन्हैयालाल माणिकचंद मुंशी, के एम मुंशी हम बात करें इसका नाम दिया था, और उद्घाटन एन वी गाडगिल ने इसका उद्घाटन किया था। प्रधानमंत्री इस समय शोभाराम कुमावत थे, आपको ध्यान रखना। इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से कई बार पूछे जाते हैं। इसमें एक ठिकाना भी मिलाया गया था, नीमराना अलवर को मिलाया गया था। तो अगला प्रश्न देखते हैं, राजस्थान की रियासतों के एकीकरण का आरोही क्रम है टोंक, उदयपुर, जैसलमेर, अजमेर। टोंक, टोंक की बात करें दूसरे चरण में मिलाया था टोंक को, तो टोंक सबसे पहले आ जाएगा। उदयपुर, उदयपुर तीसरे चरण में, नौ प्लस एक बराबर दस तीसरे चरण में। जैसलमेर चौथे चरण में, जे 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 बी हम बात करते हैं, जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बी बीकानेर तीसरे चरण में। अजमेर लास्ट में आता है। तो ये क्रम बिल्कुल सही था, यही क्रम था इसमें। हालांकि इसमें दिया गया था वन टू थ्री फोर, वो मैंने लिखा नहीं इसमें, तो यही क्रम था इसका वन टू थ्री फोर, यही क्रम इसका सही क्रम हो जाएगा वन टू थ्री फोर। चौदह फरवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को भारत सरकार ने भरतपुर प्रशासन पर अधिकार करके भरतपुर राज्य का प्रशासक किसको नियुक्त किया गया था? कुछ अच्छे अच्छे प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो किसको बनाया गया था आपको बताना है। तो इसका उत्तर ऑप्शन फर्स्ट सही हो जाएगा, एस एन सप्रू को बनाया गया था। ऑप्शन फर्स्ट इसका सही उत्तर होगा, एस एन सप्रू को बनाया गया था। ऑप्शन फर्स्ट हमारा सही आंसर आंसर हो जाएगा। कनिष्ठ अभियंता 2020 में प्रश्न पूछा गया है, तो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये।
राजस्थान के एकीकरण के समय जोधपुर के शासक कौन थे? जोधपुर के शासक उस समय हनुवंत सिंह थे। अब ये मोहम्मद अली जिन्ना की बातों में आ जाते हैं, पाकिस्तान में मिलना पसंद करते हैं कि हम तो पाकिस्तान में मिलेंगे, तो ये भी ध्यान रखना है, पाकिस्तान में मिलना चाहते थे तो हनुवंत सिंह थे। ऑप्शन हमारा हो जाएगा इसमें ब, हनुमंत सिंह। देखो मुस्लिम रियासतों के बारे में पूछ लेता है तो ध्यान रखना, एक तो टोंक और एक पालनपुर गुजरात, ये मुस्लिम रियासत थी। राजस्थान में कौन सी थी? टोंक थी। टोंक और पालनपुर गुजरात, ये दो मुस्लिम रियासतें थी। टोंक जिसका संस्थापक अमीर खां पिंडारी था, ये भी आपको ध्यान रखना है। मत्स्य संघ को वृत्त राजस्थान में कब एकीकृत किया गया था? मत्स्य संघ बना था, वृत्त राजस्थान में मिला कब था? पांचवें चरण में मिला था। पांचवा चरण मतलब 18, 25, 18, 30, 15, 15 वाला, तो 15 इसमें 15 मई उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। मत्स्य संघ 15 मई उन्नीस सौ उनचास। आयुर्वेद विज्ञान 2020, आयुर्वेद विभाग 2020 में प्रश्न पूछा गया है। भारत संघ में अधिमिलन पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक कौन थे? राजस्थान के प्रथम शासक बीकान-, बीकानेर के शार्दुल सिंह थे, बीकानेर के शार्दुल सिंह जी थे। तो ये ऑप्शन फर्स्ट इसका सही हो जाएगा, बीकानेर के शार्दुल सिंह जी थे। और अंतिम पूछ ले तो अंतिम की बात करेंगे तो धौलपुर के महाराजा उदयभान सिंह जी अंतिम थे। शार्दुल सिंह ने 7 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया था और 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को उदयभान सिंह जी ने किया था। दोनों डेट आपको ध्यान रखनी है। व्रत राजस्थान का उद्घाटन 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को किसने किया था? व्रत राजस्थान का उद्घाटन किसने किया था? मत्स्य संघ, राजस्थान संघ, संयुक्त राजस्थान, व्रत राजस्थान, चौथा चरण। उद्घाटन पूछा किसने किया था? उद्घाटन की हम बात करेंगे गोडगिल, गोडगिल, नेहरू, पटेल। तो पहला गोडगिल, दूसरा गोडगिल, तीसरा नेहरू, चौथा पटेल। तो चौथा हो गया तो सरदार वल्लभ भाई पटेल हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन इसमें हो जाएगा हमारा the Sardar Vallabh Bhai Patel. Second grade teacher 2018 में ये प्रश्न बना था। किस समिति ने मत्स्य संघ के वृद्ध राजस्थान में विलय की अनुशंसा की थी? कौन सी समिति थी वो आपको बताना है। तो समिति की हम बात करेंगे दोस्तों, शंकर राव समिति थी। शंकर राव ये समिति थी। शंकर राव समिति ने मत्स्य संघ के वृद्ध राजस्थान में विलय की अनुशंसा की थी, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान में अजमेर के विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था?
देखो, एक चीफ कमिश्नर द्वारा शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा प्रदेश था। अजमेर मेरवाड़ा प्रदेश जिसकी अलग से विधानसभा थी, धारा विधानसभा, उसमें कुल तीस सदस्य थे, जहां का एकमात्र मुख्यमंत्री हरिभाऊ उपाध्याय थे। हरिभाऊ उपाध्याय त्यागभूमि समाचार पत्र के संपादक थे। बचपन का नाम उनका बद्रीनाथ था, जिन्हें हम दा साहब भी कहते थे। तो हरिभाऊ उपाध्याय ऑप्शन हमारा इसके अंदर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, हरिभाऊ उपाध्याय। प्रयोगशाला सहायक 2019 में प्रश्न पूछा गया है, आपको ध्यान रखना है। वृद्ध राजस्थान की राजधानी क्या थी? पटवार 2011 में पूछा गया था। वृद्ध राजस्थान, मत्स्य संघ, राजस्थान से संयुक्त राजस्थान, वृद्ध राजस्थान, चौथा चरण, वृद्ध राजस्थान की राजधानी क्या थी? उस समय जयपुर राजधानी बन गई थी, आपको ध्यान रखना है। वृद्ध राजस्थान जयपुर का मिलान हुआ था, जे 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 बी, तो जयपुर उस समय राजधानी बन गई थी, आपको ध्यान रखना है। जयपुर राजधानी बन गई थी। राज प्रमुख आजीवन मानसिंह सेकंड बन गए थे। महाराज प्रमुख मेवाड़ के महाराणा भूपाल सिंह महाराज प्रमुख बने थे। और पी संग हम बात करेंगे पी सत्यनारायण राव समिति थी, उसके अनुशंसा पर भी जयपुर को राजधानी बनाया गया था। ये पहले भी मैं आपको बता चुका हूं। तो वृद्ध राजस्थान की बात करेंगे, जयपुर आपको ध्यान रखना है। अगला है कि राजस्थान की सभी रियासतों को मिलाकर राजस्थान यूनियन का गठन करने हेतु 25 से 26 जून 1946 को राजपूताना, गुजरात व मालवा के नरेशों का सम्मेलन किसने बुलाया था? राजस्थान यूनियन ये बनाना चाहते थे। कौन थे? मेवाड़ के महाराणा थे। मेवाड़ के महाराणा कौन थे? मेवाड़ के महाराणा उस समय भूपाल सिंह थे। कोटा के महाराव कौन थे? भीम सिंह थे उस समय, भीम सिंह थे, आपको ध्यान रखना है। जयपुर के मान सिंह सेकंड थे। तो मेवाड़ के महाराणा हम बात करेंगे भूपाल सिंह राजस्थान यूनियन बनाना चाहते थे। कोटा के महाराव भीम सिंह कौन सा संघ बनाना चाहते थे? भीम सिंह एक बार ही है, दो बार रिपीट हो गया। कोटा के महाराव भीम सिंह, महाराव है, कोटा के महाराव भीम सिंह कौन सा संघ बनाना चाहते थे? ये हाड़ौती संघ बनाना चाहते थे। हाड़ौती किसको बोलते हैं आज हम? कोटा, बूंदी, झालावाड़, बारा, ये वाला क्षेत्र हाड़ौती कहलाता है। तो ये हाड़ौती संघ बनाना चाहते थे, इनका प्रयास था कि हाड़ौती संघ बन जाए। विलय पत्र पर हस्ताक्षर करते समय किसने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं? बांसवाड़ा के महाराव चंद्रवीर सिंह ने कहा था कि मैं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। ये देखो दूसरे चरण में बांसवाड़ा का विलय हुआ था और हमारे राजस्थान के लिए राजस्थान शब्द का प्रयोग भी पहली बार दूसरे चरण में ही हुआ था, ये भी आप ध्यान रखना, दूसरे चरण में ही हुआ था। दूसरे चरण में राजधानी क्या थी? कोटा राजधानी थी और कोटा के महाराव भीम सिंह इसके राजप्रमुख थे, ये भी आप ध्यान रखना। तो इसका उत्तर हो जाएगा चंद्रवीर सिंह। ये चंद्रवीर नहीं, चंद्रवीर सिंह होगा। बांसवाड़े के महाराव चंद्रवीर सिंह, आपको ध्यान रखना है। पुस्तकालय अध्यक्ष 2016 में ये प्रश्न बना है। टोंक मुस्लिम रियासत का संस्थापक कौन था?
अमीर खां पिंडारी था। अमीर खां पिंडारी संस्थापक पूछा है तो अमीर खां पिंडारी हो जाएगा। अगर आपसे पूछा जाए कि एकीकरण के समय कौन था, एकीकरण के समय हम बात करेंगे यहाँ का प्रमुख कौन था, महाराजा कौन था, तो अजीजुद्दौला हो जाएगा। ऑप्शन फर्स्ट अजीजुद्दौला होगा। और संस्थापक पूछा तो अमीर खां पिंडारी हो जाएगा। सिरोही का राजस्थान संघ में विलय कितने चरणों में हुआ था? सिरोही का दो चरणों में हुआ था, छठे में भी हुआ था, सातवें में भी हुआ था, क्योंकि छठे में आबू दिलवाड़ा छोड़ दिया था अपन ने, तो वो सातवें चरण में अपन ने लिया था। तो छठे चरण में सिरोही आबू दिलवाड़ा को छोड़कर सातवें चरण में आबू दिलवाड़ा को भी ले लिया गया था, तो दो चरणों में हुआ था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी, दो चरणों में हुआ था। ऑप्शन है बी इसका सही उत्तर, सही आंसर हो जाएगा। अगला है, राजस्थान के एकीकरण के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? अच्छा प्रश्न है ये भी, मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? हम बात करेंगे मत्स्य संघ की वार्षिक आय एक सौ चौरासी लाख उस समय थी, एक सौ चौरासी लाख वार्षिक आय थी। देखो 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को रियासती विभाग का गठन हुआ था, जिसके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे, सचिव वीपी मेनन को बनाया गया था। इस विभाग ने यह निर्णय लिया था कि जो भी रियासत है, जो भी रियासत है जिसकी वार्षिक आय 10 लाख से ज़्यादा है और वार्षिक आय एक वार्षिक आय एक करोड़ से ज़्यादा है और जनसंख्या 10 लाख से अधिक है, जिसकी भी वार्षिक आय हम बात करेंगे 10 लाख से ज़्यादा, तो वार्षिक हम जिसकी जनसंख्या 10 लाख से ज़्यादा है और वार्षिक आय 1 करोड़ से अधिक है, वो अपना पृथक अस्तित्व बना के रख सकती है। जब राजस्थान की बात करेंगे तो राजस्थान में जयपुर, बीकानेर, जोधपुर, उदयपुर, ये इस शर्त को पूरा करते थे, आपको ध्यान रखना है। और यहाँ से कई बार पूछा गया है राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत कौन सी थी? उदयपुर थी। राजस्थान की सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? राजस्थान की सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? झालावाड़ थी। सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? शाहपुरा भीलवाड़ा थी। बड़ी कौन सी थी? जोधपुर रियासत बड़ी थी। ये कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला देखते हैं, रियासती विभाग का गठन कब हुआ था? 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। पशुधन सहायक 2016 में पूछा गया है। रियासती विभाग का गठन 5 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, सचिव वीपी मेनन और अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल। एक वीपी मेनन की एक बुक भी थी इस समय की, the story of integration of Indian states, किसकी पुस्तक है? वीपी मेनन की थी। The story of integration of Indian states VP Menon की पुस्तक थी, ये भी ध्यान रखना। भारतीय संविधान के अनुसार राजस्थान को भारत के किस श्रेणी के राज्य में रखा गया था? बी श्रेणी के अंदर, तो इसमें द्वितीय श्रेणी हम कह सकते हैं, बी श्रेणी के अंदर रखा गया था। राजस्थान बी श्रेणी में आता था, जहां पे राज प्रमुख बैठता था।
अजमेर मेरवाड़ा से संविधान सभा के सदस्य कौन थे? अजमेर मेरवाड़ा से इनमें से कौन संविधान सभा के सदस्य थे? मुकुट बिहारी लाल भार्गव थे। मुकुट बिहारी लाल भार्गव थे। राजस्थान के एकीकरण के समय गंगानगर किस रियासत का भाग था? गंगानगर बीकानेर रियासत का भाग था। बीकानेर, उस समय बीकानेर के महाराजा कौन थे? शार्दुल सिंह जी थे। तो बीकानेर रियासत का भाग था। और अंतिम प्रश्न है, देखो ये आरएस में पूछा गया था, पिछली बार ये आरएस में ये प्रश्न बना था कि राजस्थान के प्रथम राज्यपाल सरदार गुरुमुख निहाल सिंह कब बने थे? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब राजस्थान का एकीकरण कंप्लीट हो जाता है, छब्बीसवां जिला अजमेर बनता है, उसी समय एबीसी कैटेगरी समाप्त कर दी गई थी। राज्यपाल जितने भी राज्य थे उनकी एबीसी कैटेगरी समाप्त हो गई थी, राज प्रमुख का पद समाप्त हो गया था, राज्यपाल का पद बन गया था। और एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को ही सरदार गुरुमुख निहाल सिंह राजस्थान के प्रथम राज्यपाल भी बन गए थे। तो यह आपको ध्यान रखना है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन इसका सही आंसर, सही उत्तर होगा। तो ये जो इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो पिछले साल पूछे गए हैं, ये मैंने आपके लिए कवर किए हैं। राजस्थान के एकीकरण के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। इसी तरह के प्रश्न में आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, किसान आंदोलन, जनजातीय आंदोलन, इतिहास, कला, संस्कृति सभी से करवाता रहूंगा, जो आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में रामबाण रहेंगे। वीडियो को अगर आप जितना ज़्यादा शेयर करोगे उतने ही ज़्यादा मेहनत मेरे द्वारा की जाएगी और आपको यूट्यूब पे फ्री में ये सारी क्लासेज प्रोवाइड करवाई जाएंगी। टेस्ट सीरीज आप DENIL Classes की ऐप से ले सकते हैं, कंप्लीट टेस्ट सीरीज आपको वहां पे मिल जाएगी। टेलीग्राम पे भी मैं आपको अपडेट देता रहता हूं, वहां पे अपडेट आपको मिल जाएगी। धन्यवाद।